क्वेश्चन है design a circular water tank with a domical top for a capacity of four lakh litres the depth of the water is to be four metre including the freeboard twenty centimetre the tank is to be supported on the masonry tower. Take unit weight of the water as नौ हज़ार आठ सौ किलोमीटर पर मीटर क्यूब। ये सब दिया है। सबसे पहले स्टेप वन में हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले लिखना है गिवन, क्या क्या गिवन है हम लोग को, क्या क्या गिवन है। एच गिवन है, कितना दिया है, कैपिटल एच दिया है, कितना कैपिटल एच है, चार मीटर है, फोर पॉइंट जीरो मीटर, जो कि है with free board, with free board है। और क्या क्या दिया है हम लोग को, दिया गया है कि इसमें जो टैंक की कैपेसिटी है वो कितना दिया गया है, कैपेसिटी यानी कि क्यू दिया गया है, कितना दिया है, चार लाख लीटर, चार लाख लीटर। अगर इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करें तो ये क्या हो जाएगा, चार सौ मीटर क्यूब हो जाएगा। और क्या दिया है, और वाटर की डेंसिटी दिया है, वाटर की डेंसिटी कितना दिया है, नौ हज़ार आठ सौ kilo newton per metre cube. सबसे पहले ये गिवन डाटा लिख लेंगे, उसके बाद हम लोग दिखेंगे, लिखेंगे कि उसके बाद हम लोग डिजाइन करेंगे dimension of the tank. Dimension of the tank design करने के लिए इसमें क्या क्या दिया है वो देखते हैं। वॉल्यूम इज इक्वल टू होता है एरिया इंटू हाइट, जिसमें से वॉल्यूम हम लोग को पता है और हम लोग को इसका एरिया यानी कि इसमें जो, क्योंकि ये सर्कल वाटर टैंक है यानी कि इसमें डायामीटर आएगा एरिया के अंडर में, तो डायमीटर हम लोग को पता नहीं है, हाइट हम लोग को पता है। तो हमेशा याद रखना, यहाँ जब कैलकुलेट करेंगे तो ये स्मॉल एच रहेगा, स्मॉल एच मतलब कि ये फ्री बोर्ड को हटाकर जो हाइट रहेगा उसको बोलेंगे। तो जो फ्री बोर्ड कितना है चार मीटर, उसमें से जीरो पॉइंट टू हटा देते हैं फ्री बोर्ड, तो ये कितना हो जाएगा three point eight metre. Value put करेंगे सबके जगह, एच एच हम लोग का नोन है, डी अननोन है, बाकी वॉल्यूम नोन है। तो इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो हम लोग ये जो डायमीटर है उसका वैल्यू पता चल जाएगा, जो कि कितना आया ग्यारह पॉइंट पाँच सात मीटर, जिसको हम लोग लिख सकते हैं ग्यारह पॉइंट छः मीटर। दूसरा, दूसरा स्टेप है हम लोग का design of the top dome. जो टॉप डोम है हम लोग का, जो टैंक है, टैंक के ऊपर जो डोम है इसका डिजाइन करेंगे। इसका जो डोम है, इसके जो बीच का हाइट है उसको क्या बोलेंगे, राइज बोलेंगे। तो सबसे पहले इस डिजाइन ऑफ the डोम में हम लोग इस राइस का हाइट कैलकुलेट करेंगे। तो इसके लिए हम लोग को कितना लेते हैं, जो राइस, ये हाइट जो राइस होता है इसका हाइट हम लोग ये जो डायमीटर है इसका सेवन्थ लेते हैं, वन बाई सेवन लेते हैं डायमीटर का। तो डायमीटर का वन बाई सेवन करेंगे तो ये हो जाता है वन पॉइंट सिक्स फाइव। तो इसको बढ़ा करके हम लोग अज्यूम कर सकते हैं कि ये कितना है, दो मीटर है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि ये जो डोम शेप है, ये जो हम लोग का जो डोम शेप है, ये भी एक सर्कल आकार का है, जिसका कहीं ना कहीं कुछ न कुछ सेंटर पॉइंट होगा। इस सेंटर से इसका कुछ न कुछ रेडियस होगा। इस रेडियस को सपोज़ किए रेडियस हम लोग का स्मॉल are है, जिसको हम लोग को कैलकुलेट करना है। पहला तो इसका हाइट कैलकुलेट किए, दूसरा तो इस इस रेडियस का हम लोग, इस जो सर्कल है इसका हम लोग रेडियस कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए एक फार्मूला होता है जो कि है capital R square is equal to कोष्टक दो टू आर माइनस राइस कोष्टक इंटू राइस। तो जो राइस हम लोग फाइंड आउट कर चुके हैं जो कि कितना है, ये है हम लोग का टू मीटर है। और यहाँ पर जो कैपिटल आर है ये क्या है, ये जो कैपिटल आर है ये हम लोग का ये जो डोम है, डोम का रेडियस है जो कि कैलकुलेट किए हैं, डायमीटर कैलकुलेट किए हैं इलेवन पॉइंट सिक्स, तो इसका आधा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इसका आधा करेंगे तो हो जाएगा हम लोग का फाइव पॉइंट एट, ठीक। तो वैल्यू सब पुट करेंगे, फाइव पॉइंट एट पुट कर दिए, फाइव पॉइंट एट are के जगह अननोन है, बाकी जो राइस है two metre two metre put कर दिए, तो इसमें आर का वैल्यू आ जाएगा, रेडियस जो ये वाला वैल्यू है इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, nine nine point four one metre, इतना हो गया। नेक्स्ट हम देखेंगे कि जो हम लोग का जो डोम शेप है, ये डोम आकार का जो आकृति है, इसमें दो टाइप्स के स्ट्रेस आते हैं। एक आएगा हुप स्ट्रेस जो इस डायरेक्शन में लगेगा, जो इसके सरकमफेरेंस में लगेगा इस टाइप से, और एक रहेगा मेरिडिनल स्ट्रेस जो इसके लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में ऐसी एक्ट करेगा, ये रहेगा मेरिडिनल स्ट्रेस, मेरिडिनल स्ट्रेस। तो दोनों को कैलकुलेट करेंगे कि दोनों का वैल्यू क्या है। इसके लिए एक फार्मूला होता है कि हुप स्ट्रेस का फार्मूला होता है डब्ल्यू आर बटे एल कोष्टक cos square cos square theta plus cos theta minus one upon one plus cos theta. उसी तरह मेरिडिनल स्ट्रेस का फार्मूला रहता है डब्ल्यू आर डब्ल्यू आर बटे एल कोष्टक one minus cos theta upon sine square theta. जहाँ पर कैलकुलेट करेंगे कि क्या क्या है। सबसे पहले देखेंगे कि डब्ल्यू क्या है। डब्ल्यू है हम लोग का total load of the dome, इस डोम का टोटल लोड कितना है, ठीक। तो सबसे पहले इस डोम का लोड कैलकुलेट करने में हम लोग को लाइव लोड हमेशा अज्यूम करना रहता है। कितना करना रहता है कि माना कि जो लाइव लोड है वो हम लोग का है चौदह सौ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो चौदह सौ कितना हो जाएगा, four one point four kilo newton per metre square हो जाएगा। उसी तरह उसी तरह डेड लोड निकालने के लिए सबसे पहले अज्यूम करना रहता है, अज्यूम करना रहता है कि हम लोग का जो डोम है ये इसका थिकनेस कितना है, जीरो पॉइंट वन मीटर है, ठीक। तो इसका थिकनेस सपोज 0.1 मीटर है, इसका लेंथ विथ मान लेते हैं कि एक एक मीटर है, उसके जो डेंसिटी कितना रहता है रेनफोर्समेंट का 25 रहता है, तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो डेड लोड कितना आ जाएगा, 2.5 आ जाएगा। दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा two two point nine kilo newton per metre square. अब ये देखेंगे कि ये एंगल थीटा क्या है। थीटा क्या है, थीटा है हम लोग का ये जो एंगल है इसको, ये हम लोग का है theta. Theta is equal to क्या हो जाएगा, sine theta is equal to Sine theta is equal to क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण। तो लंब आर का वैल्यू दिया हुआ है, कितना है, फाइव पॉइंट एट है, और जो ये कर्ण में क्या है, रेडियस है, इस रेडियस का वैल्यू कितना दिया है, nine point four one metre निकाल चुके हैं, ठीक। इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो वैल्यू पुट करेंगे जो एंगल का वैल्यू हम लोग का आ जाएगा thirty eight point zero five degree. इस जो डब्लू है और जो एंगल है, इस दोनों का वैल्यू हम हुप स्ट्रेस और मेरिडियनल स्ट्रेस के फार्मूला में रखेंगे तो दोनों का कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा। जैसे हुप स्ट्रेस के फार्मूला में रखें तो इसका वैल्यू आएगा zero point one eight three newton per M M square. उसी तरह मेरिडियनल स्ट्रेस के फार्मूला में रखें तो इसका वैल्यू आया zero point two newton per M M square. अब सपोज कि मान के चलते हैं जो हम लोग का ये जो डोम है, इस डोम में हम लोग को स्टील प्रोवाइड करना है। तो सपोज कि हम लोग हमेशा जब भी लेंगे तो मिनिमम कम से कम zero point three percent of steel provide करते हैं, एस टी प्रोवाइड करते हैं इस डोम में एरिया का। तो ये क्या हो जाएगा, एरिया सपोज कि ये इसका थिकनेस कितना है, हंड्रेड में अज्यूम किए हैं, और सपोज कि एक मीटर के लिए ले रहे हैं तो इसका जीरो पॉइंट थ्री परसेंट क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री बटे हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ एम एम। तो एरिया हो गया इसका तीन सौ एम एम स्क्वायर। इस तीन सौ एम एम स्क्वायर में सपोज कि हम लोग डाया प्रोवाइड करते हैं आठ एम एम का, आठ एम एम का डाया प्रोवाइड करते हैं तो इसका स्पेसिंग निकालेंगे फार्मूला में पुट करके, तो इसका स्पेसिंग आता है one six point one six six point six seven M M. तो इसमें लिख सकते हो कि जो डोम है उसमें providing eight M M dia of one sixty M M spacing. जो डोम है ये हम लोग का सपोज कि डोम का आकृति है, टॉप व्यू है, तो इसमें कुछ दोनों डायरेक्शन में सेम जो रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, इस डायरेक्शन में भी और इस डायरेक्शन में भी, दोनों क्या रहता है, सेम रहता है, स्पेसिंग भी सेम रहता है और डायमीटर भी सेम रहता है। तो इसको लिख सकते हो eight M M dia of two hundred, two hundred spacing, sorry two hundred नहीं, one sixty M M spacing, spacing. सबसे पहले हमने इसका जो डोम है, ये डोम है, इसका डिजाइन किए, डोम का डिजाइन किए। ये डोम नीचे आकर के एक बीम में मिलता है जो कि सर्कल रहता है, इसको क्या बोलते हैं, रिंग बीम बोलते हैं। इसके नीचे रहेगा हम लोग का वॉल रहेगा, टैंक वॉल रहेगा, इसके नीचे रहेगा बेस स्लैब। तो हम लोग का ये तो डिजाइन हो गया। अब दूसरा हमें देखना है ये जो रिंग बीम है इसका डिजाइन करना है। इसमें भी दो टाइप से रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करना है। एक ये जो मेन रेनफोर्समेंट हो गया, और एक जो रेनफोर्समेंट कुछ चारों तरफ से शेयर को सपोर्ट करके रखेगा, शेयर फोर्स को, इसको क्या बोलेंगे, डिस्ट्रीब्यूटरी रेनफोर्समेंट बोलेंगे। तो आफ्टर this इसको डिजाइन करेंगे रिंग बीम को। रिंग बीम में भी दो तरह के जो रेनफोर्समेंट रहते हैं वो प्रोवाइड करेंगे। तो देखेंगे कि कैसे प्रोवाइड करना है, उसी को इसमें डिजाइन करेंगे। ये जो हम लोग डिजाइन किए, ये जो डोम डिजाइन किए, इसमें दो टाइप्स के फोर्स थे। एक था ये वाला जो कि हुप स्ट्रेस था, एक था क्या था, एक था हम लोग का मेरिडियनल स्ट्रेस जो कि चारों तरफ इस टाइप से लगता था इसके।
तो जब हम डिजाइन करेंगे, रिंग बीम डिजाइन करेंगे, तो जो मेरिडनल स्ट्रेस है इसका कुछ न कुछ भाग, सपोज कि जो मेरिडनल स्ट्रेस है इंक्लाइंड थीटा डिग्री से, तो इसका कुछ न कुछ भाग ये जो बीम पर फोर्स डालेगा, इसका जो स्ट्रेस है मेरिडनल स्ट्रेस है, इसका भी स्ट्रेस कुछ न कुछ इसमें लगेगा, बीम में लगेगा। इस जो मेरिड, ये जो मेरिडनल स्ट्रेस है इसका दो भाग में कंपोनेंट डिवाइड कर सकते हैं, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल। जो जो हॉरिजॉन्टल वाला जो पार्ट है इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, इसी कंपोनेंट को रेसिस्ट करने का काम कौन करेगा, ये हम लोग का ये रिंग बीम करेगा। तो रिंग बीम का डिजाइन करते वक्त कहीं ना कहीं हम लोग को इस जो मेरिडनल स्ट्रेस का हॉरिजॉन्टल पोर्शन है इसको कंसिडरेशन में लेना पड़ेगा, तभी इसका डिजाइन कर सकते हैं। तो वही देखेंगे इसमें। हम मेरिडनल स्ट्रेस निकाल चुके हैं, प्रीवियस अभी देखें उसमें मेरिडनल स्ट्रेस निकाल चुका था, हुप स्ट्रेस निकाल चुके हैं। लेकिन यहाँ जो सपोज कि इसको जो मेरिडनल स्ट्रेस है उसको सिग्मा वन से डिनोट करते हैं, जो कि कितना निकाले हैं, two zero five three one two point one seven निकाले हैं। तो जो इसमें जो मेरिडनल स्ट्रेस आ रहा है इस डायरेक्शन में, तो सबसे पहले स्ट्रेस को थ्रस्ट में यानी कि फोर्स में कन्वर्ट करेंगे, थ्रस्ट फोर्स उसी को कहेंगे, ठीक है। तो ये जो एंगल है, सॉरी ये जो एंगल है ये कितना है, ये है हम लोग का कितना निकाला है, ये एंगल कितना निकाला है, thirty eight point zero five. तो ये जो एंगल है ये हम लोग का कितना निकाले थे, thirty eight point zero five degree. तो ये जो थ्रस्ट है, इसमें जो थ्रस्ट आ रहा है, इस थ्रस्ट को सबसे पहले हम फोर्स से, ये जो प्रेशर आ रहा है, स्ट्रेस आ रहा है, इस स्ट्रेस को सबसे पहले हम फोर्स में कन्वर्ट करेंगे। इसी फोर्स को फिर इसके दो कंपोनेंट में डिवाइड करेंगे। तो ये प्रेशर को सबसे पहले फोर्स में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, एरिया से मल्टीप्लाई करते हैं। इसका एरिया क्या है, इसका थिकनेस 0.1 है और सपोज कि इसका विड्थ कितना है, 1 मीटर है। तो ये हम लोग इसका एरिया हो गया। तो इसमें जो आने वाले मेरिडनल स्ट्रेस है उसको इस एरिया से मल्टीप्लाई किए, ये कर दिए, तो ये हम लोग का फोर्स बन गया। तो इसको क्या बोलेंगे, meridional thrust, meridional thrust, thrust, ठीक है। इस जो थ्रस्ट है, इस थ्रस्ट का आने वाले थ्रस्ट का हम लोग हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट करेंगे, क्यों निकालेंगे, क्योंकि जो यही हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है इसको बैलेंस करने के काम हम लोग का कौन सा बीम करेगा, ये रिंग बीम करेगा। तो इसका जो हम लोग का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, not vertical, ये हॉरिजॉन्टल है, इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है उसके लिए निकालने के लिए किसका मल्टीप्लाई करेंगे, कॉस थीटा का। तो इसका जो फोर्स है इसका कॉस थीटा से मल्टीप्लाई कर दिए तो हम लोग का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना आ गया, one six one six seven point eight newton metre, ठीक। अब जो हम लोग का ये इसको जो हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट है इसको हुप टेंशन में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले हुप टेंशन में कन्वर्ट करके ही इसका हम एरिया ऑफ स्टील निकाल सकते हैं। तो इसको हुप टेंशन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, इसको D by two D by two से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो डी क्या है, इसका जो डायमीटर है, डायमीटर ऑफ this beam, तो डायमीटर इसका क्या है, इसका डायमीटर हम निकाल चुके हैं। इसका डायमीटर था कितना निकाले थे, इलेवन पॉइंट सिक्स निकाले थे।
तो डी के जगह इलेवन पॉइंट सिक्स रखेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, सब वैल्यू पुट करेंगे तो इसको हम लोग का जो हुप टेंशन आ गया वो कितना आ गया, nine three seven seven three newton आ गया। अब हम लोग जो स्ट्रेस वाला फार्मूला है उसमें रखेंगे, स्ट्रेस is equal to क्या होता है, प्रेशर बटे एरिया। हम लोग का जो इसका जो सिग्मा है, ये सिग्मा कितना लेते हैं हम लोग फॉर स्टील, ये कौन सा ग्रेड है, फॉर स्टील ग्रेड 250 के लिए हम लोग कितना लेते हैं, 115 लेते हैं। तो 115 ले लिए, इसको इधर ले लिए, इसको इधर पक्षांतर कर लिए, तो एरिया is equal to क्या हो जाएगा, जो फोर्स बटे इसका स्ट्रेस हो जाएगा 250 के लिए 115, तो डिवाइड करने से इसका आंसर कितना आ जाएगा, eight one five point four two M M square इसका स्टील का एरिया आ जाएगा। सपोज कि 20 M M of dia of steel provide करते हैं, तो इसके लिए हम लोग नंबर ऑफ बार निकाल लेंगे। नंबर ऑफ बार निकालने के लिए क्या करेंगे, ये जो टोटल एरिया है divided by area of the one steel निकालेंगे। तो टोटल एरिया से area of the one steel करेंगे तो ये क्या है, टोटल नंबर ऑफ बार निकल जाएगा, जो कि कितना है, जो कि कितना है टू पॉइंट सिक्स है। इसको लेकर के बढ़ा करके कितना ले सकते हैं, चार ले सकते हैं, क्योंकि मिनिमम चार प्रोवाइड करना ही रहता है इसके बैलेंस के लिए। आगे देखते हैं, ये तो हो गया, ये जो हम लोग का रिंग बीम हो गया, रिंग बीम में चार मेन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर दिए, इसका डाया कितना प्रोवाइड किए, इसका डाया प्रोवाइड किए हैं four dia, four, four bar और four bar of twenty M M provide कर दिए। अब इसमें हम जो तो ये जो स्ट्रेस वाला फार्मूला है हम लोग का, स्ट्रेस is equal to क्या होता है, फोर्स बटे टोटल एरिया होता है, जो कि टोटल एरिया क्या है, ए जो कि कंक्रीट का एरिया है plus M minus one A S T जो कि स्टील का एरिया है। ये यही इसी का एरिया है बेसिकली, जो कैपिटल ए है ये वाला ए है, ये हम लोग का कंक्रीट का एरिया है। इस कंक्रीट के एरिया में स्टील का एरिया भी तो है, तो स्टील का एरिया को हम लोग देखते हैं कि क्या होगा। इसके लिए स्टील के एरिया के लिए क्या करते हैं, एम का मल्टीप्लाई करते हैं इंटू एरिया ऑफ स्टील करते हैं, तभी ये एरिया ऑफ कंक्रीट के बराबर हो जाता है। ठीक, तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो इस एरिया ऑफ स्टील को माइनस करना पड़ेगा। इसके लिए क्या करेंगे, माइनस ए एस टी करेंगे। ठीक, तो इसको ये total area of the this cross section हो जाता है। तो इसमें ए एस टी कॉमन निकालते हैं तो ये हो जाता है S T M minus one हो जाता है। तो ए, ए क्या है, एरिया ऑफ होल सेक्शन है, प्लस जो ए एस टी है, ए एस टी है एरिया ऑफ स्टील है, माइनस एम माइनस वन कर देते हैं इसको। ठीक, तो इस टाइप से हम लोग का ये फार्मूला हो गया। इस फार्मूला में हम लोग ए का वैल्यू पुट, ए का वैल्यू अननोन है, मतलब हम लोग को जो ये क्रॉस सेक्शन है इसका वैल्यू अननोन है, इसको निकालना है। बाकी ए एस टी का वैल्यू हम लोग को पता है, ए एस टी का वैल्यू पुट करेंगे। एम का वैल्यू क्या है, फॉर ग्रेड एम ट्वेंटी के लिए एम का वैल्यू क्या हो जाता है, तेरह हो जाता है। तो इसके लिए इसका वैल्यू पुट करेंगे, इसका वैल्यू पुट करेंगे, इसका वैल्यू भी पता है, जो कि इसका वैल्यू क्या है, इसका वैल्यू जो थ्रस्ट निकाले हैं, जो मेरिडियनल फोर्स को सबसे पहले हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में डिवाइड किए, उस हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का थ्रस्ट निकाले हैं वही है, तो सबका वैल्यू पता है। सिग्मा टी के लिए हम लोग का क्या हो जाता है, एम ट्वेंटी के लिए वन पॉइंट टू हो जाता है। बाकी सिर्फ एक ही चीज़ अननोन है जो कि है ए है। सब में वैल्यू पुट करेंगे तो ए का वैल्यू निकल जाएगा जो कि है six three zero seven two.
dot six M M square ठीक है। तो ये तो हो गया होल सेक्शन का। तो सपोज़ कि होल सेक्शन को हम इतना प्रोवाइड करते हैं तीन सौ इंटू दो सौ एम एम तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टोटल एरिया कितना हो जाएगा? लगभग ये साठ हज़ार एम एम हो जाएगा, जो कि लगभग इसके बराबर है, साठ हज़ार एम एम स्क्वायर। तो ठीक है, ये लेते हैं। अब तो ये हो गया हम लोग का, ये वाला इसका, इस कंक्रीट का एरिया हो गया, ये होल सेक्शन का एरिया हो गया, प्लस इसका भी एरिया हो गया, जो मेन रेनफोर्समेंट है इसके अंदर, जो इसके अंदर मेन रेनफोर्समेंट है इसका भी एरिया हो गया। अब जो मेन रेनफोर्समेंट के चारों तरफ एक पतला सा जो बार, स्टील का बार लगा रहता है, जो मेन रेनफोर्समेंट है इसके चारों तरफ एक पतला सा एक बार लगा रहता है, ये इसके जो मेन रेनफोर्समेंट के चारों तरफ एक डिस्ट्रीब्यूटर या फिर शेयर बार लगा रहता है, इसको दिखाएंगे, इसको निकालेंगे। तो सपोज कि इसका अज्यूम करते हैं, इसका जो डायामीटर है वो कितना है, एट एम एम है। इस एट एम एम को पुट करते हैं और इसको अज्यूम करना रहता है खाली ये जो इसका जो डाया है इसका एट एम एम है और हम लोग सपोज कि इसको प्रोवाइड कर रहे हैं दो सौ एम एम स्पेसिंग में प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये सब अज्यूम करना पड़ता है। तो हम लोग का रिंग बीम डिजाइन हो गया जिसमें हम लोग डिजाइन किए हैं। सबसे पहले जो मेन रेनफोर्समेंट इसको डिजाइन किए हैं, उसके बाद हम लोग डिजाइन में ये कैलकुलेट करें हैं कि इसका जो बीम का थिकनेस, लेंथ और विड्थ कितना है। इसके बाद हम लोग अज्यूम किए हैं कि जो शेयर रेनफोर्समेंट है इसका कितना डायमीटर है और कितना स्पेसिंग है, इसको क्या किए हैं, इसको अज्यूम किए हैं। ठीक, ये तो हो गया। नेक्स्ट हम देखेंगे design of the tank wall. Design tank wall का डिजाइन कैसे करेंगे। टैंक वॉल का डिजाइन करने के लिए हम प्रीवियस क्वेश्चन में कर चुके हैं बहुत पहले कि सबसे पहले हुप टेंशन निकालना रहता है, जिसका फॉर्मूला रहता है gamma W H D upon two. इसमें सबका वैल्यू पता है। जहाँ यहाँ याद रखना है कि ये जो एच यहाँ पर ये कैपिटल एच है, कैपिटल एच मतलब कि जो फ्री बॉर्ड को मिलाकर जो कैलकुलेट किया गया है वो एच है। हम लोग का जो डी है इलेवन पॉइंट सिक्स है, गामा डब्ल्यू है नाइन पॉइंट एट है। सब में वैल्यू पुट करेंगे तो वैल्यू आंसर आता है two two seven point three six kilo newton per metre. ठीक, इसमें जब हम ए एस टी निकालते हैं, ए एस टी का फॉर्मूला क्या होता है, A S T is equal to T U बटे सिग्मा सी टी, जहाँ sigma C T for steel for steel two fifty के लिए कितना रहता है, allowable tensile stress for sigma वो टू फिफ्टी के लिए वन वन फाइव रहता है। इसमें वैल्यू पुट किए तो इसका एस टी का वैल्यू आ गया one nine seven seven point zero four M M square आ गया। ठीक, इसको हम जब याद रखना है, हम लोग जब इसको जब डोम आकार का जो हम लोग का वाटर टैंक डिज़ाइन करते हैं तो इसमें क्या लेते हैं, जो ये एरिया है इसका हाफ पोर्शन को लेंगे, कंसिडर करेंगे। इसका हाफ पोर्शन सबसे पहले निकालेंगे तो हाफ पोर्शन कितना आ जाएगा, nine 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 eight eight point five metre square आ जाए, एम एम स्क्वायर आ जाएगा। ठीक, इसमें सपोज प्रोवाइड करते हैं बारह एम एम, क्योंकि थाउजेंड से कम है तो हम लोग बारह एम एम प्रोवाइड करते हैं डाया ऑफ बार। तो बारह M M dia of bar provide करने से क्या आ जाएगा, इसका स्पेसिंग क्या आ जाएगा, one one four M M आ जाता है। ठीक, तो वन वन फोर एम एम को हम रफली ले सकते हैं one one ten M M.
तो बोल देना है कि provide one one ten M M dia spacing of बारह सेंटीमीटर बारह एम एम बार, जो कि कहाँ का है, ये हम लोग का सपोज ये हम लोग का टैंक है, ये डोम है, ये बीम है, जो हम लोग ये वाला जो बार है design of the tank wall, इसको डिजाइन कर रहे हैं। ये जो जो डिजाइन कर रहे हैं तो इसका जो बेस है, हम लोग जो स्टील निकाल रहे हैं वो यहाँ का स्टील है, यहाँ का स्टील है, जो नीचे का है, यहाँ जो स्टील प्रोवाइड किया गया है कुछ इस डायरेक्शन में ऐसे, यही है। इसका हम लोग डाया कितना लिए हैं, इसका डाया लिए हैं बारह एम एम लिए हैं, और इसका जो थिकनेस इसका डाया बारह एम एम लिए हैं, इसका जो स्पेसिंग लिए हैं one one ten M M लिए हैं, ठीक। लेकिन जैसे जैसे इसके हम ऊपर जाते जाते हैं तो इसका थ्रस्ट क्या होता है, जो वाटर का जो फोर्स है वो कम होते जाता है, ठीक। तो इसको जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो ये स्पेसिंग क्या होगा, ये स्पेसिंग बढ़ते जाएगा। इसको कैसे कैलकुलेट करोगे, बढ़ता हुआ स्पेसिंग इस जो हाइट में चेंज करके, ये जो हाइट दिया है, जो मैक्सिमम रूफ स्ट्रेस निकाले हैं, इसमें जो हाइट कैलकुलेट किए हैं फोर मीटर लेकर के यहाँ डेप्थ तक हो, तो सपोज कि दो मीटर हाइट पर इसका जो स्पेसिंग निकालना है तो इसके लिए जो ये जो हाइट है चार मीटर लिए हैं, इसको दो मीटर पुट कर देंगे तो ये जो बीच वाला स्पेसिंग निकल जाएगा। वैसे ही चाहो तो एक मीटर की यहाँ से एक मीटर के नीचे, यहाँ से दो मीटर नीचे, यहाँ से तीन मीटर नीचे इसको चेंज करके इसका स्पेसिंग अलग से निकाल सकते हो, इसको स्टेप को लंबा चौड़ा बढ़ा सकते हो, ठीक है। ये तो हुआ। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट देखेंगे कि इसमें जो हम लोग का जो सर्कल रेनफोर्समेंट हो तो प्रोवाइड हो गया। ये जो हम लोग का वाल है, टैंक का वाल है, इसमें हम लोग का जो सर्कल रेनफोर्समेंट है ये तो प्रोवाइड हो गया। अब इसमें हम लोग प्रोवाइड करेंगे क्या, इसमें हम लोग प्रोवाइड करेंगे हॉरिजॉन्टल रेनफोर्समेंट, कुछ इस टाइप का रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे, जो कि क्या है, डिस्ट्रीब्यूटरी रेनफोर्समेंट है। इसके लिए प्रोवाइड करने के लिए सबसे पहले हम लोग को इसका थिकनेस जानना जरूरी है कि इसका थिकनेस क्या है। तो इसके थिकनेस के लिए एक फार्मूला है जो कि है, इसको याद रखना है, थ्री एच प्लस फाइव, जहाँ एच क्या है, total height of the tank है, जो कि मीटर में रहता है, लेकिन इसका जो आंसर आएगा वो हमेशा किस में आएगा, सेंटीमीटर में आएगा। इसको याद रखना है क्योंकि इसका आंसर है ये, क्योंकि ये है हम लोग का डिराइव्ड इक्वेशन है, मतलब ये ऑलरेडी फिक्स है। इसका जो आंसर आता है वो सेंटीमीटर में आता है। तो इस फॉर्मूला में वैल्यू पुट करेंगे, जो आंसर आया वो कितना आया है, सत्रह सेंटीमीटर है, तो इसको लिख सकते हैं zero point one seven metre, ठीक। फिर इसके लिए अज्यूम करना है कि डिस्ट्रीब्यूटेड जो बार है उस टोटल एरिया का सपोज हमेशा अज्यूम करना रहता है कि zero point three percent minimum provide करना ही रहता है। तो zero point three percent provide करेंगे तो इसका कितना हो जाएगा, ये जीरो पॉइंट वन सेवन, ये कितना का थिकनेस हो गया, one seventy M M thickness हो गया। तो इस one seventy M M into length suppose कि एक मीटर है तो थाउजेंड एम एम हो जाएगा। तो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट करेंगे सेवन वन सेवेंटी थाउजेंड का उसका एरिया एस टी निकल जाता है फाइव टेन एम एम का घात टू एम एम का स्क्वायर, ठीक, पाँच सौ दस एम एम स्क्वायर निकल जाता है। तो जब हम लोग जो प्रोवाइड करते हैं तो सबसे पहले इसका हाफ एरिया लेंगे। हाफ एरिया लेने के लिए डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, half area two five five M M square आ जाएगा। जिसमें से जब भी हम प्रोवाइड करते हैं जो डिस्ट्रीब्यूटरी पार्ट बार प्रोवाइड करते हैं इसमें ये हमेशा प्रोवाइड करते हैं, याद रखना है कितना, आठ M M dia bar provide करते हैं, ठीक।
तो इसमें जब हम आठ एम एम डाया बार से हम लोग इसका स्पेसिंग निकालते हैं तो कितना निकल जाएगा? One one ninety six M M निकल जाता है। इस वन नाइन्टी सिक्स का एम एम को हम रफली ले सकते हैं टू हंड्रेड एम एम। तो लिख देना है स्टेटमेंट करके प्रोवाइडिंग आठ M M steel dia bar of two hundred M M spacing.